बीपीए एड्रेस और UPI ID किस तरीके से चेक किया जाता है और किसी के द्वारा पेमेंट Request भेजे जाने पर उसे किस तरीके से प्रोसेस किया जाता है या आगे बढ़ाया जाता है, वो मैं आपको सिखाऊँगा। सबसे पहले मैं अपना google pay account खोलूँगा। जैसे ही मैं google pay पे क्लिक करता हूँ तो ये ओपन होने के लिए लॉगिन पासवर्ड पूछता है। ये आपका स्क्रीन लॉक पासवर्ड भी हो सकता है और गूगल का लॉगिन पिन भी हो सकता है। जैसा भी आप सिलेक्ट करते हैं उस तरीके से होगा। अ, अ, अगर आप इसमें अपना UPI ID या वीपीआई एड्रेस देखना चाहते हैं तो जैसा कि आप सबसे ऊपर ये देख रहे हैं एक गोला बना हुआ है, उसके अंदर ए लिखा है क्योंकि ये जिसके नाम है उसका इनिशियल ए लिखा हुआ है। इस पर आपका फ़ोटो भी आ सकता है, अगर आप फ़ोटो लगाए हुए हैं अपना प्रोफाइल में तो इसमें फ़ोटो भी आएगा, नहीं तो आपका नाम जो है उसका पहला अक्षर लिखा आएगा। आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो ये आपका प्रोफाइल खोलेगा। प्रोफाइल में आपको आपके प्रोफाइल की डिटेल दिखाएगा, जिसमें कि आप देख सकते हो ये आपका प्रोफाइल डिटेल है। प्रोफाइल डिटेल में आपका UPI ID भी है या वीपीए एड्रेस भी हम इसको बोलते हैं। ये आप किसी को भी भेज सकते हैं और वो आपको इस एड्रेस के थ्रू पेमेंट Request सेंड कर सकता है। ये UPI ID किसी को बताने में किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, आप ये लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि जब कोई आपको पेमेंट Request भेजता है तो आपके पास किस तरीके से रिक्वेस्ट आती है और आप उसे कैसे प्रोसेस कर सकते हैं। तो जब भी आपको कोई पेमेंट Request भेजता है तो आपको एक टेक्स्ट मैसेज आता है, एक नोटिफिकेशन बार में आपका नोटिफिकेशन आता है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो, पहले एक टेक्स्ट मैसेज की रिक्वेस्ट पड़ी एक रुपये की। अगर आप टेक्स्ट मैसेज खोलते हो तो उसमें एक लिंक होता है, आप लिंक के थ्रू खोल के भी पेमेंट कर सकते हो, लेकिन इसको छोड़ दीजिए। आप google pay में एक पेमेंट Request दिखा रहा है, आप या तो इसको क्लिक कर सकते हो तो डायरेक्ट रिक्वेस्ट पेज खुल जाएगा, या नहीं तो आप सी ऑल पेमेंट एक्टिविटी में भी जा सकते हैं। और यहाँ पे भी आपको पहले नंबर पे जो दिख रहा है ये अभी करंट की रिक्वेस्ट दिखाई दे रही है, ठीक है। तो आप इस रिक्वेस्ट को जैसे ही सिलेक्ट करते हैं तो ये वापस से पेज ओपन हो जाएगा। ऑलरेडी अमाउंट डला हुआ है, किस पर्पस से किसने भेजा है वो भी डला हुआ है। फिर आप प्रोसीड टू पे पे क्लिक करते हैं तो ये आगे बढ़ेगा, राइट। तो आपको प्रोसीड टू पे करना है। जैसे ही आप प्रोसीड टू पे करते हो तो ये आपका यूपीआई का पिन पूछता है, जो आपने यूपीआई अकाउंट बनाते समय पिन रजिस्टर्ड किया था। ये अभी आपको स्क्रीन में दिखाई नहीं दे रहा होगा सिक्योरिटी पर्पज से। तो जो भी आपने पिन डाला है वो आप यहाँ डाल के नीचे राइट का निशान बना है उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप पिन डाल के राइट के निशान पर क्लिक करते हैं तो ये पेमेंट प्रोसेस होने लगता है और ये राइट का निशान बना आ गया, मतलब पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे आपका एक रुपये गया हुआ है, इसलिए माइनस वन दिखा रहा है रेड कलर से, ठीक है। तो ये आपका पेमेंट प्रोसेस हो गया है। आप इसका क्लिक करके आप अंदर डिटेल भी देख सकते हो। इसमें ट्रांजैक्शन नंबर और बाकी डिटेल आ जाता है। इसका आप स्क्रीनशॉट अपने पार्टनर को भेज सकते हो जिसने भी आपको Request भेजी थी एज अ कंफर्मेशन, या आप वर्बल भी उनको बोल के बता सकते हैं। कृपया करके ध्यान रखें, किसी भी व्यक्ति, बाहरी व्यक्ति या किसी और के साथ अपना पिन नंबर, ओटीपी नंबर और आपका अगर आप कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो उसका सीवीवी नंबर किसी के साथ भी शेयर ना करें। यह आपको गुप्त और सुरक्षित रखना चाहिए। धन्यवाद।